लालकुआं विधानसभा में 2022 का विधानसभा चुनाव बेहद दिलचस्प हो रहा है। यहाँ पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत के समर्थन में जनता कैबिनेट पार्टी की जो मुखिया हैं वो हमारे बीच पहुँच गई हैं और इनसे जानेंगे हम कि आखिर इन्होंने हरीश रावत की पार्टी को अपना समर्थन क्यों दिया। मैम, सबसे पहले आपने हाल ही में जब पार्टी बनाई थी तो आपने ये कहा था हमसे कि हम पूरे सत्तर विधानसभाओं में अपने प्रत्याशियों को उतारेंगे। आज ऐसा क्या हुआ कि आप हरीश रावत के प्रचार में लालकुआं पहुंची हैं?
देखिए, मैंने एक साल पहले जब पार्टी बनाई थी तो मैंने किरण दा से बात की थी। किरण दा ने कहा कि मैं संध्या को लड़ाऊंगा और उसके बाद वो कांग्रेस की तरफ चले गए थे, तो वो कांग्रेस में ही कांग्रेस से टिकट मांगने लग गए। तो अभी एक महीने पहले मेरी मोहन बिष्ट की बात लगातार चल रही थी, तो मैंने कुछ ग्रुप बनाए थे, जैसे मोहन बिष्ट यहाँ से और सरतारिया नैनीताल से और इसी तरह गोपू गोपू सावंत चंपावत से और इसी तरह खजान गुड्डू गंगोलीहाट से और इसी तरह राजेंद्र बाराकोटी हो गए और बिट्टू कर्नाटक हो गया अल्मोड़े से। तो ऐसी गढ़वाल में दुर्गेश हो गया, रेणु बिष्ट हो गई यमकेश्वर से। तो बहुत सारे लिस्ट बनाई थी मैंने, कम से कम तीस चालीस जीता हूँ कैंडिडेट की और बाकी नॉर्मल कैंडिडेट थे, सत्तर में लड़ा रही थी। मैंने पूरा प्रचार प्रसार किया, लास्ट मोमेंट तक कार्यालय भी बनाया। एकाएक क्या हुआ, जब मैंने अपने एक बहुत बड़े कार्यालय का उद्घाटन किया तो <clears throat> जब मेरी होर्डिंग लगी, जब मैंने कहा कि इन भ्रष्टाचारियों को अब उठाएगी क्रेन, सचिवालय के बाहर लगाया, तो रातों रात ये इतना घबरा गए। चौबीस सौ होर्डिंग लगाई मैंने, अपनी जायदाद बेच के उस उत्तराखंड राज्य के युवाओं की महिलाएं लड़, लड़ाई लड़ने के लिए मैंने अपनी प्रॉपर्टी बेच के प्रचार प्रसार किया अपनी पार्टी का। तो इन्होंने मेरी रातों रात हाईजेक कर लिए। भाजपा और कांग्रेस ने अपने लोगों की टिकट काट दी और सारे तमाम मेरे लोगों को टिकट दे दी। आप बताइए, एक एक घंटे में टिकट मिली है, इतिहास इतिहास है, एक एक हफ्ते में टिकट मिली है, जो कि इनके क्षेत्र में तीन तीन चार चार कैंडिडेट हैं और इन्होंने अपनों की काट दी और मेरे लोग और मेरी ज़मीन छीनने के चक्कर में खुद ज़मीन इनकी खिसक गई।
क्या उन कैंडिडेटों से आपकी पहली बात हो चुकी थी टिकट को लेकर, जो आप कह रहे हो कि उन्होंने मेरे कैंडिडेट को टिकट दे दिया?
बिल्कुल बिल्कुल, सरिता आर्या मेरे घर में छः बार रह के गई है, उसके अकाउंट में मैंने पैसे तक डाले हैं और मोहन बिष्ट का अकाउंट मोबाइल चेक करा जा सकता है, मैसेज चेक करे जा सकते हैं और इससे मेरी बात हुई है कई बार, तब ये बीजेपी में एक हफ्ते बाद ज्वाइन किया। और इसी तरह खजान गुड्डू हो गए, सब सब कैंडिडेट का रिकॉर्ड है मेरे पास, उनसे मेरी बात हुई, उन्होंने कहा हमें नहीं मिलेगी। रातों रात जब बीजेपी दस बारह कैंडिडेट को जैसे ठुकराल की काट दी और किसी और को दे दी, ऐसी नए नया नानक मत्ता में किसी और को दे दी, तो नए नए आपने देखा होगा चालीस कैंडिडेट इस बार नए उतरे हैं उत्तराखंड में। इन्होंने इनके एक क्षेत्र में आठ आठ नौ नौ कैंडिडेट हैं, उनको टिकट नहीं दी और मेरे लोगों को टिकट की रातों रात दे दी कि पता नहीं ये आएगी तो हमें। मैंने एक मुद्दा कहा था कि गैरसैंण में बनेगी जेल, राजधानी बनेगी और जेल भी बनेगी, इन भ्रष्टाचारियों को जेल में डाला गया। तो उसका खौफ इनको ऐसा चढ़ा कि इन्होंने अपने लोगों को नाराज़ किया और मेरे लोगों को टिकट दे दी। अच्छा है, मेरे लोग भी विधानसभा पहुँचेंगे।
अच्छे लोगों को टिकट दी है जो आ, मतलब मैं यही चाहती थी जो सामाजिक कार्य कर रहे उनको टिकट मिलनी चाहिए। और आज देखिए बाबा केदार की इतनी बड़ी कृपा हुई, इन्होंने तो मुझे फेल करने का प्रयास किया और बाबा केदार ने आज मेरे गृह क्षेत्र में, मेरी विधानसभा में भावी मुख्यमंत्री जो दावेदार हैं, देखिए पाँच साल भाजपा ने कुछ नहीं किया और हरीश रावत अभी मुख्यमंत्री बनेंगे और उनको मेरे विधानसभा भेजा ताकि आज मैं उनको जिता सकूं और मेरे पे जिम्मेदारी आ गई है।
आप जब पहले प्रेस करती थी तो दोनों पार्टियों पर आरोप लगाती थी, खासकर कांग्रेस पर भी बड़ा आरोप लगाती थी, लेकिन आज ऐसा क्या हुआ कि हरदा के प्रति आपका प्रेम जाग गया?
नहीं, प्रेम नहीं जागा, जनता का प्रेम है। देखिए मुझे किसी के लिए तो करना पड़ेगा ना यार। ये बताइए धामी जी ने या तो मैं मेरी पार्टी तो उन्होंने ख़त्म कर दी, मतलब कैंडिडेट ले लिए, अब अब मुझे एक को तो समर्थन करना पड़ेगा ना।
तो हरीश रावत को किन मुद्दों पर समर्थन है?
मैं बता तो रही हूँ आप, जब वो कोई भी आदमी, मेरे को धामी का फ़ोन तो आया नहीं, धामी तो के टाइम पे मैंने आ, कम से कम आठ महीने धरने प्रदर्शन किए, उसने एक हज़ार नब्बे घोषणाएं की और उसमें एक सौ तिरसठ घोषणाएं करीब बाकी शासन में हुई नहीं, खाली कैबिनेट होके छूट गई। तो जब हरदा का फ़ोन आया कि मेरी विधानसभा में हुआ कि बहनी मेरे को मदद कर, तो मैं इसलिए आगे आ रही हूँ क्योंकि एक अगर मुख्यमंत्री बनता है, वो मुझे छोटी बहन कह रहा है और ख़ुद से फ़ोन कर रहा है, और भी दूसरी बात तीस साल पहले वैसे भी हरदा ने मेरा हॉस्टल में एडमिशन करा रखा है, तब से मैं उनकी बहन हूँ। हाँ, मैं कांग्रेस को गाली ज़रूर देती थी क्योंकि इसलिए ये लोग घिर जाते हैं, दोनों ने यही काम किया, मगर हरदा इस बार ऐसी गलती नहीं करेंगे।
उन उद्देश्यों का क्या होगा जिन उद्देश्यों को लेकर आपने अपनी पार्टी बनाई थी, उसको लेकर हरदा से आपकी क्या कोई बात हुई है?
बिल्कुल बिल्कुल वही उद्देश्य है जिन उद्देश्य को लेके आशा कार्यकर्ता, भोजन माता है, आंगनबाड़ी, फार्मासिस्ट, तेईस दिन मैंने फार्मासिस्ट जवानों को खाना पीना रहना खड़ा किया हुआ है और कम से कम एक सवा महीना पीआरडी जवान ठंड में दिसंबर के महीने, नवंबर दिसंबर के महीने मैंने रजाई, गद्दे, बिस्तर, टेंट, खाना, दो दो मेरे वहाँ पर हलवा वो चलते थे, सारे हलवाइयों का सामान मेरे पास, कम से कम तीन तीन चार चार तरह के बर्तन भगोने मैंने रखे हैं, आठ आठ धरने मैंने एक साथ किए हैं। तो आज उन मुद्दों की लड़ाई हरदा पूरी करेंगे। हरदा को प्राथमिकता से करने में उन्होंने मेरे से कहा भी है और मैं तेरे सारे मुद्दे पूरे करूंगा। और इसी तरह लालकुआ बाईपास भी वो चाहते हैं और इसी तरह बिंदु खत्ता राजस्व गांव की भी मेरी मांग है। सबसे बड़ी मेरी लड़ाई है कि उत्तराखंडी वर्षी बाहरी, हम चाहते हैं कि उत्तराखंड में जो नौकरी हमारे उत्तराखंड के युवा भाई बहनों को मिले। मैंने आपको पहले बताया था मैं चुनाव नहीं लड़ना चाहती हूँ, मेरी पार्टी बनी है उत्तराखंड के युवा और महिलाओं के के आगे करने के लिए बनी है और मैं इसीलिए कैंडिडेट लड़ा रही थी ताकि कुछ सीट जीत जाती तो हम सरकार पर दबाव बनाते। इन्होंने मेरे कैंडिडेट उठा लिए, कोई बात नहीं, जो भी करता है ऊपर वाला अच्छा करता है। आज मुख्यमंत्री मेरे क्षेत्र में आए हैं, इसलिए मैं उनको समर्थन करूँ कि मेरे सारे मुद्दों पे सहमति हुई है।
आपने अभी कहा कि सारी आपकी लड़ाई उत्तराखंडी वर्सेस बाहरी है। इसी विधानसभा में सबसे पहला सवाल यही उठ रहा है जो बीजेपी लगातार प्रचार कर रही है कि हरीश रावत तो पैराशूट कैंडिडेट हैं, जिस मुद्दे को आप कह रही हैं उसको तो बीजेपी भुनाने में लगी है कि ये बाहरी हैं और आपका लोकल फॉर वोकल या वोकल फॉर लोकल यहाँ डॉक्टर मोहन बिष्ट है।
नहीं नहीं नहीं, ये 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 गलत है, ये गलत है। देखिए देखिए <clears throat> भट्ट जी भी तो लड़े थे, इनके भट्ट जी मंत्री बने थे, वो भी तो बाहरी थे। बाहरी क्या होता है, उत्तराखंड के हैं वो लोग। अब जब मोदी जी गुजरात से आके बनारस में लड़ सकते हैं, ये तो अपने स्टेट की बात है, तो मोदी जी को तब पैराशूट क्यों नहीं कहा? जब वो दूसरे स्टेट में, ये तो अपने स्टेट में लड़ रहे हैं, अब जिले भी भारी हो गए, अब विधानसभा भी भारी हो गई, ये तो बड़ा गलत है ना। ये क्या पैराशूट, मोदी के लिए पैराशूट नहीं हुआ, अजय भट्ट जी के लिए पैराशूट नहीं है, हरदा के लिए पैराशूट। अरे पैराशूट तो हरदा ने उसको कहा, कैंडिडेट पैराशूट है ये। बीजेपी में जो अचानक आया पैराशूट होके, इसको का पैराशूट कहा जाएगा ना, तो हरदा को कहा जाएगा। जब अगर प्राइम मिनिस्टर मोदी पैराशूट ही नहीं है, जब अजय अजय भट्ट जी पैराशूट, तो हरदा कैसे हो सकते हैं? हरदा तो इस स्टेट के मुख्यमंत्री रह चुके हैं, वो कहीं से भी लड़ सकते हैं, कहीं से भी वोट बन सकती है, कहीं। ये गलत है ये कहना, ये तो झूठ मूठ फैला रहे हैं कि हरदा को कहाँ ढूंढोगे। अरे दुर्गा पाल जी हैं, मैं हूँ इस विधानसभा की, तो मैं तो उस समय आई जब आपदा आ गई थी, उस समय मैं सबसे पहले पहुंची हूँ, भाजपा और कांग्रेस से पहले पहुंची हूँ। तो अगर कोई भी लोकल मुद्दे होंगे वो सबसे पहले मैं खड़ी हूँ। और हरेंद्र भाई बोरा हैं, और अब तो तीन तीन आदमी खड़े हैं हरदा के बिहाफ पर यहाँ पर, और हरदा मुख्यमंत्री बनेंगे। हम शासन लेवल में मैं काम करा के लाऊंगी, और क्षेत्रीय लेवल पे हरेंद्र बोरा जी और दुर्गा पाल जी दोनों काम करेंगे।
आपको ये नहीं लगता कि इनकी पार्टी ने महिला का अपमान किया, संध्या डालाकोटी का टिकट दिया और उसके बाद छीन लिया?
नहीं नहीं, देख देखिए सम्मान दिया था। अब आ, कुछ मैंने कहा ना, हमारा प्रदेश षड्यंत्रकारियों से घिरा हुआ है, तो कुछ षड्यंत्रकारियों ने हरीश रावत को रामनगर से लड़ने के लिए मना कर दिया, नहीं लड़ने दिया और बवाल करा। तो हाईकमान ने सोचा कि भाई मुख्यमंत्री को जीतना जरूरी है, यहाँ भी नाराज़गी चल रही है, वो हाईकमान का फैसला था, हाईकमान का फैसला था। और कुछ मुझे ये भी विश्वसनीय सूत्रों द्वारा ज्ञात हुआ कि किरंदा के ऊपर कुछ केसेस सुना है हाईकमान में, पता चला कोई कोई लफड़े हैं ज़मीन माफियों के, गॉड नोज। देखो वो मेरा भाई है, मैं कह नहीं सकती, इसलिए भी उनकी टिकट कटी है, मैंने सुना है, बाकी कितनी सच्चाई मुझे नहीं पता। मगर आज मैंने जब ये सब हुआ, निर्दलीय जब लड़ रहे थे, किरण भाई से मैंने फ़ोन किया था कि किरण दा, इस समय उत्तराखंड बचाने की बात है, आज मेरे मुद्दे हैं, अगर हरीश रावत लड़ रहे हैं, एक उनका लास्ट चुनाव है, आप इस बार समर्थन करो, <clears throat> अगली बार भाभी जी लड़ लेंगे यहाँ से। मगर उन्होंने नहीं मानी। मगर मुझे पता चला कि <coughs> उनको लड़ाने के लिए एक एंटी ग्रुप काम कर रहा है। तो हमें समझना होगा उत्तराखंड के युवाओं और महिलाओं को।
नहीं, वो एंटी ग्रुप कांग्रेस का ही है या बीजेपी का है?
दोनों लगे हैं, पूरी झोंक देंगे। अभी देखना मोदी भी आएंगे, हाँ अमित शाह भी आएंगे, पूरा ये विधानसभा हॉट क्या हॉट हॉट रहेगी। मगर <clears throat> मैं कहना चाहती हूँ, जब ये जीत के चले जाएंगे, ये विधायक नीति भी खर्च नहीं कर पाएंगे। आज मेरे उत्तराखंड के युवाओं और महिलाओं को समझना होगा कि भरता को जिताना होगा, चाहे मोदी आ जाए, चाहे अमित शाह आ जाए, चाहे कितने आ जाए। अभी आप देखो ना, अभी पिछली बार टक्कर लेने आ गए थे खट्टर साहब, हैं, चार मिनट में चले गए, फॉर्मेलिटी करने आ गए। और आपको पता है कि जब भी भाजपा आती है तो ये आरएसएस के मुख्यमंत्री बनते हैं, ये कुछ नहीं करते, इनको कुछ तो पता होता नहीं। अधिकारी सर, आपने देखा हर विधानसभा में डीएम बाहर के होते हैं, हमारे लोगों को धक्के खाने पड़ते हैं। अगर आप देखोगे बीजेपी गवर्नमेंट में हमेशा बाहरी अधिकारी होते हैं और हमेशा आरएसएस चलाती है बीजेपी गवर्नमेंट को, मुख्यमंत्री भी आरएसएस का, अधिकारी बाहर के। मेरे एक मित्र की बात बता रही हूँ, वो बीजेपी में ज्वाइन कर लिया हरियाणा से, एमपी बहुत बड़े लेवल पे। वो कहते हैं कि आरएसएस वाले चार बिस्किट सारे एजेंट मतलब आरएसएस के चारों तरफ कवर कर देते हैं लोग, उनके घर पे आम आदमी जा नहीं सकता, मिल नहीं सकते। मेरे एक कैबिनेट मंत्री भी हैं, एग्रीकल्चर मंत्री हैं, सारे आरएसएस अपना वो बना देती है और बिस्कुट भी आरएसएस गिन के भेजती है, चाय बिस्कुट। ये बड़ी है।
चलिए, ये तो ये बात थी। अब आप अगले दस दिन जो इलेक्शन को लगे हैं, आज चार तारीख है और चौदह को मतदान होना है, उसमें लालकुआं विधानसभा में रहेंगी या और जगह जाकर भी प्रचार करेंगे?
नहीं, मेरी मेन विधानसभा यह है क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा खेल चल रहा है। कुछ भाजपा के लोग भी हरीश रावत को हराना चाहते हैं और कांग्रेस के लोग भी हरीश रावत को हराना चाहते हैं। तो मैं उस चीज़ से बचाने के लिए कि मेरा विधानसभा षड्यंत्रकारी ना हो, ऐतिहासिक बने, ऐतिहासिक विधानसभा बनाना चाहती हूँ इसको। अगर मुख्यमंत्री बनेगा हमारे सौभाग्य की बात है और इसलिए मैंने भी समर्थन किया है। अगर आज मेरे मुद्दों की जो लड़ाई अगर हरदा मानते हैं, मैं अभी बहुत जल्दी संयुक्त प्रेस करूंगी उनके साथ और निश्चित रूप से बाबा केदार उनको जिताएंगे, मुख्यमंत्री बनाएंगे और युवा युवाओं की जीत होगी इस बार और महिलाओं की जीत होगी।
तो ये थी हमारे साथ जनता कैबिनेट पार्टी की मुखिया भावना पांडे जी, जिनका कहना है कि उनकी पार्टी का पूरा समर्थन हरीश रावत को है और हरीश रावत लालकुआं विधानसभा से चुनाव जीतकर आने वाले दिनों में कांग्रेस की सरकार में मुखिया बनेंगे और यहाँ की सारी मूलभूत सुविधाओं को दूर करेंगे। हल्द्वानी से दिनेश पांडे, khabar pahad के लिए।